hello friends, aaj ki is video में हम लोग Turpai वाली आस्तीन की cutting सीखने वाले हैं। तो हमारी आस्तीन की लंबाई रहेगी 11 इंच और उसी में से हमको Turpai के लिए कपड़ा भी निकालना है। तो इसका मेज़रमेंट किस तरह से निकालना है आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे। तो देखो इस तरह से पूरा कपड़ा हमको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद डबल फोल्ड में कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए मैंने डबल फोल्ड में अपने कपड़े को रख लिया है। अब इस तरह से रखने के बाद देखो अंदर साइड हमारा खुला मतलब सीधा भाग रहेगा, ऊपर साइड उल्टा भाग। और इस तरह से रखने के बाद अब हम इसको फिर से एक बार फोल्ड कर देंगे क्योंकि यहाँ से हमारी दो आस्तीन निकलेंगी। तो इस तरह से ये हमने अपने कपड़े को रख लिया। इधर साइड ऊपर की तरफ हमारा कपड़ा है बंद भाग और नीचे की तरफ खुला भाग है। इसको हम अपनी तरफ इस तरह से रख लेंगे तो इधर का खुला भाग होगा और इधर साइड का हमारा बंद भाग है। अब हम बंद भाग से ही अपनी आस्तीन की लंबाई नापेंगे यहाँ से और ये जो खुला भाग है ना तो उधर साइड हमारा फिटिंग वाला नाप आएगा, ठीक है। इधर साइड से अब हम लोग लंबाई नाप लेते हैं। तो देखो हमको आस्तीन तैयार रखनी है ग्यारह इंच की, ठीक है। हाफ इंच हमारा ऊपर की तरफ आर्म होल में सिलाई की तरफ चला जाएगा और हमको दो इंच यहाँ पे Turpai के लिए लेना है। तो ये हम ले लेंगे साढ़े तेरह इंच। तो इस तरह से हमको यहाँ पे साढ़े तेरह इंच आस्तीन की cutting के लिए लंबाई लेना है। तो इस तरह से ये हमने लंबाई ले ली इसकी। यहाँ पे इस तो अगर आप Turpai बिल्कुल पतली वाली करना चाहते हो तो एक इंच लीजिएगा, अगर थोड़ी चौड़ी Turpai करनी है तो फिर दो इंच लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने लंबाई निकाल ली। अब इधर साइड हमारा आर्म होल की साइड जुड़ेगा जाके और ये हमारा बॉटम होगा। तो आर्म होल हम की साइड इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो ये लाइन हम कितनी लंबी लेंगे, जितना आपका चेस्ट है, ठीक है। चेस्ट का चौथा भाग निकाल लीजिएगा और चौथा भाग निकालने के बाद यहाँ पे इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा। तो इस तरह से ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली है। तो ये लाइन ड्रॉ करने के बाद अब हमको अपनी आस्तीन का शेप देने के लिए अब डाउन करेंगे अपनी आस्तीन, है ना। तो ये ग्यारह इंच की होती है हमारी, यानी कि एल्बो sleeves है। तो एल्बो sleeves में हम लोग केवल ढाई इंच पर यहाँ पे अपनी आस्तीन डाउन करते हैं। तो ये हमने ढाई इंच पर इस तरह से एक निशान लगा लेना है। अब इसी निशान से इस तरह से ऊपर वाले जो हमारी लंबाई थी यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। ये हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली है। अब हम इसमें आस्तीन का शेप देंगे। तो ये हम एस आकार का शेप देते हैं। तो देखो मैं इस तरह से इस आकार का शेप देती हूँ। अंदर की ओर हमारा एस अंदर साइड जाएगा कपड़े के और ऊपर की तरफ इस तरह से रहेगा। तो देखिए इस तरह से ये हमने निशान लगा लिया है और यहीं से हमारी आस्तीन कट होगी, ठीक है। तो इतना करने के बाद अब हम क्या करेंगे, आगे की साइड बॉटम का निशान लगाएंगे। तो आपकी आस्तीन की जितनी भी नाप है वो लगा लीजिएगा, ठीक है। और इतना लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, कपड़े के मार्जिन लेंगे। तो आप डेढ़ इंच या फिर दो इंच ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ इंच लिया है। अब हम ऊपर से इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे पूरे में।
तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली। अब ये हम फिटिंग वाली लाइन भी ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमने दोनों लाइन ड्रॉ कर ली है। अब हमको कटिंग इसके बाहर से करनी है और यहाँ पे देखो ये हमने केवल एक इंच हमको यहाँ पे कोने में लेना है फिटिंग वाला, ठीक है। तो अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। इस तरह से फ्रेंड्स ये हमने अपनी आस्तीन की कटिंग कंप्लीट कर ली है। अब इतना कंप्लीट करने के बाद अपनी आस्तीन को इस तरह से पूरी ओपन कर लेंगे इस तरह से। तो ये हमने ओपन करके ले लिया है अपनी आस्तीन को। अब हम क्या करेंगे, आस्तीन हमको एक साइड से डाउन करनी होती है हाफ इंच, जो हमारी आगे साइड फ्रंट पार्ट में लगता है जाके। तो हाफ इंच डाउन कैसे करते हैं, इस तरह से हमको बिल्कुल सेंटर पे निशान लगाना है और यहाँ पे ऐसे गोलाई दे देना है दोनों तरफ। तो बीच में हमारा ज़्यादा कपड़ा कट होगा और साइड साइड में बिल्कुल कम। तो इस तरह से हमको यहाँ पे गोलाई देनी है। ये मैं गोलाई दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने गोलाई दे दी है। अब इसी तरह से अब हम इसको कट कर लेंगे। तो ये मैंने कट कर लिया। तो देखिए ये हमारी आस्तीन पूरी कंप्लीट हो गई है, आप देख पा रहे हो। इस तरह से ये आस्तीन हमारी कंप्लीट होती है। फ्रेंड्स I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको जहाँ पे भी नहीं समझ में आया है तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं अगले वीडियो में अच्छे से समझा दूँगी। Thank.